CEC के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मैं आपके सामने कालिदास द्वारा रचित कुमारसम्भवम् महाकाव्य के प्रथम सर्ग के पद्यों पर चर्चा कर रही हूँ और उसी में मैं आपके सामने पद्य संख्या एक पर चर्चा कर रही हूँ और पूर्व व्याख्यान में मैं आपके सामने इस पद्य में प्रयुक्त पदों के संबंध में चर्चा कर रही थी। इसी संबंध में जो पूर्व की दो पंक्तियाँ हैं उन पर मैंने आपके सामने बात की। अब जो इसकी अंतिम दो पंक्तियाँ हैं उन पर आपके सामने चर्चा कर रही हूँ और उसमें जो पहला पद है पूर्वापरौ, पूर्वापरौ, तो इसको जब हम देखें तो यदि हम इसको समास की दृष्टि से देखें तो पूर्वश्च अपरश्च, पूर्वापर, तो पूर्व पूर्वा तो पूर्वश्च अपरश्च यहाँ द्वंद्व समास हुआ है। और द्वंद्व समास जब हम करते हैं तो समास करने के बाद किसी भी समास के बीच के विभक्ति नहीं रहती है। तो पूर्वा में जो प्रथमा विभक्ति थी वो नहीं रहेगी, तो हमारे पास केवल पूर्व ये शब्द रहेगा और फिर अपर। तो पूर्व और अपर, पूर्वापर दीर्घ संधि करके। अब पूर्वापरौ ये विशेषण किसके लिए है? ये तोय निधि के लिए है। आगे जो शब्द आया है, पद आया है तोय निधि, ये उसके विशेषण के रूप में है। तो जब भी हम समास करते हैं तो समास करने के बाद जो पद बनता है उसे हम समस्त पद कहते हैं। और समस्त पद में जो विभक्ति वचन होते हैं वो अंत में लगते हैं और वो फिर किसके अनुसार लगते हैं, इसके लिए आचार्य पाणिनि ने सूत्र दिए हैं, विशेष नियम दिए हैं। तो उनमें से एक नियम जो यहाँ पे मैं आपके सामने करूँगी और वो ये क्या है, पर्वत लिंगम द्वंद्व तत्पुरुषयोः। जो लिंग निर्धारण है, वचन तो हम उस पद, जिस पद के लिए वो प्रयुक्त हुआ है उसके अनुसार करेंगे, और लिंग का निर्धारण कैसे होगा, क्योंकि बहुव्रीहि समास को छोड़कर अन्य समासों में लिंग निर्धारण की एक समस्या हो जाती है, क्योंकि यदि हम दो पदों में समास करते हैं और दोनों पदों की विभक्ति लिंग अगर भिन्न भिन्न होते हैं तो वहां पर हमें ये देखना पड़ता है कि इसका प्रयोग हम किस लिंग में करेंगे। तो वहां पर द्वंद्व और तत्पुरुष समास के विषय में नियम दिया कि पर्वत लिंगम, परवर्ती पद के अनुसार लिंग का प्रयोग होता है।
अब यहाँ पर उस लिंग की तो बात नहीं है क्योंकि पूर्व और अपर दोनों ही इसमें नपुंसक पुल्लिंग शब्द में प्रयुक्त किए गए हैं। लेकिन यहाँ पर विभक्ति जो है वो और विभक्ति और कौन सा इसमें प्रयोग करेंगे, किस प्रकार से विभक्ति का प्रयोग करेंगे, क्योंकि ये दोनों पद सर्वनाम हैं। पूर्व और अपर दोनों सर्वादिगण के अंतर्गत आते हैं। सर्वादीनी सर्वनामानी इस सूत्र से ये पूर्व और अपर दोनों सर्वनाम हैं और अकारांत हैं। और हम ये जानते हैं कि अकारांत सर्वनाम के रूप जो है वो भिन्न प्रकार से चलते हैं, जबकि पुल्लिंग में उसके अलग रूप चलते हैं। तो यहाँ पे राम शब्द और सर्व शब्द दोनों में भिन्नता है। वो राम जो है वो सर्वनाम नहीं है, लेकिन ये सर्वनाम है, इसलिए सर्वनाम के रूप जिस प्रकार से चलते हैं उस प्रकार से इस पद में रूप नहीं है। इस वास्तव में द्विवचन में प्रयुक्त है ये। प्रथमा विभक्ति द्वितीय विभक्ति द्विवचन में ये प्रयुक्त है और ये तोय निधि का विशेषण है। और तोय निधि तो, को पहले देख लेते हैं ताकि इसका, क्योंकि ये विशेषण है तो हम समझ पाएँगे कि इसमें कौन सी विभक्ति और वचन का प्रयोग किया गया है। तो तोय निधि में समास है, तोया नाम निधि, निधि शब्द ह्रस्व इकारांत है, इसलिए सबसे पहले हम ह्रस्व इकारांत का एक वचन में प्रयोग देखेंगे कि तोया नाम निधि, ये षष्ठी विभक्ति तत्पुरुष समास है। और जब हम इसको सम, समस्त पद बनाते हैं तो हमारे पास तोय निधि ह्रस्व इकारांत शब्द बनता है। अब इसको पद बनाने के लिए हमें कौन सी विभक्ति लगानी पड़ेगी, इसको हम वाक्य प्रयोग के अनुसार इसमें जो है द्वितीय विभक्ति द्विवचन का प्रयोग है, क्योंकि हमें दो के लिए है, दो समुद्रों की बात करनी है, तो तोय निधि तोय निधि ये हमारा द्विवचन में रूप है। तो इस प्रकार से यहाँ पे द्विवचन में दिया तोय निधि, तो तोया नाम निधि ही, और द्विवचन द्वितीय द्विवचन में तोय निधि बनता है, दो समुद्रों को। तो अब हमने ये देखा कि क्योंकि पूर्वापरौ ये पद तोय निधि का विशेषण है, और हम जानते हैं कि जो विशेषण होता है उसमें विभक्ति वचन विशेष्य के अनुसार होते हैं, तो इसमें भी हमें द्वितीय विभक्ति का प्रयोग दिख रहा है पूर्वापरौ। तो यहाँ पर द्वितीय विभक्ति तो है, लेकिन मैंने अभी आपको बताया कि ये सर्वनाम पद है, और सर्वनाम पद होने के कारण इसमें द्विवचन जो हम प्रयुक्त करते हैं तो प्रथमा द्वितीय दोनों में पूर्वा परे होना चाहिए। पूर्वा परे, पूर्वा मैंने बताया किस तरह से हुआ, पूर्व और अपर को जब हम एक साथ इनका संधि कर देते हैं तो पूर्वा परे हमें प्राप्त होता है। और जब मैंने कहा कि यहाँ पे सर्वनाम होने के कारण इसमें पूर्वा परे होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर पूर्वा परऊ है। तो यहाँ पे देखिए एक सूत्र है आचार्य पाणिनि ने दिया है, द्वंद्वे च। अर्थात द्वंद्व समास में ये जो सर्वनाम है, इनकी सर्वनाम संज्ञा नहीं होगी। द्वंद्व समास में सर्वनाम संज्ञा नहीं होगी और सर्वनाम जब नहीं होता तो फिर सर्वनाम के रूप नहीं चलेंगे। सामान्य रूप से वो अकारांत पुल्लिंग और द्वितीय द्विवचन में जैसे राम रामो बनता है, वैसे ही अपरह और अपरौ ये बनता है। तो इस प्रकार से यहाँ पे अपरे ना देकर अपरो क्यों दिया, इसके पीछे क्या कारण है? तो आचार्य पाणिनि का ये सूत्र आपके सम्मुख है, द्वंद्व, द्वंद्वे च। तो द्वंद्व समास में सर्वादि की सर्वनाम संज्ञा नहीं होती है। सर्वनाम न होने के कारण अकारांत पुल्लिंग में इनका जो है रूप होगा आपके सामने पूर्वा परो। तो इस प्रकार से हमने देखा पूर्वा परो के विषय में। अब तोय निधि मैंने आपके सामने बताया ही है, षष्ठी तत्पुरुष समास है और द्वितीय भक्ति द्विवचन में इसका प्रयोग है। अगला जो पद है वो है वगाह्य। अब वगाह्य वास्तव में ये शुद्ध रूप नहीं है, इसमें अवगाही होना चाहिए। जो बात के आचार्य हैं उन्होंने इसमें अ को माना है, क्योंकि व नाम से कोई हमारे पास उपसर्ग या अपराधी में नहीं आता है, अब के रूप में आता है। तो अब और गाह्य ये हमारे पास दो को मिक्स मिश्रित करके बना, और यहाँ अव पूर्वक गाह धातु है, और क्योंकि अब जो है अब के योग साथ गह धातु जो है इसका प्रयोग त्वा प्रत्यय लगता है जब, तो त्वा प्रत्यय लगने पर उपसर्ग पूर्व होने के कारण उसको त्वा को ल्यप प्रत्यय हो जाता है। तो यहाँ अवगाहित्वा ना होकर अवगाह्य त्वा को ल्यप प्रत्यय होकर अवगाह्य रूप बनता है। तो इसी प्रकार स्थितः स्था धातु है, त प्रत्यय है, और अब स्था धातु है, त प्रत्यय लगता है, तो हमारे पास सूत्र है पाणिनि का, ये त प्रत्यय निष्ठा प्रत्यय है, त तवतु निष्ठा। तो इस प्रत्यय के लगने पर हमारे सामने सूत्र है आतो लोपा इटिच, और जो स्था का जो आ है उसका लोप हो जाता है, क्योंकि इसको स्था धातु को सेठ धातु है, इसलिए त प्रत्यय के इट होता है और फिर आ का लोप होकर फिर स्थित रूप बनता है, इट का ई। तो त प्रत्यय हमारे सामने हुआ, तो स्थित हो गया पुल्लिंग प्रथमा एक वचन में। और पृथिव्या, देखिए पृथ्वी दो नाम, दो शब्द हैं, दो शब्द होते हैं, एक पृथ्वी, ये भी सही है, और एक पृथ्वी, ये दोनों ही रूप पृथ्वी के लिए प्रयुक्त होते हैं। तो हमें देखना पड़ेगा कि इसमें पृथ्वी रूप है या पृथ्वी रूप है। तो हम रूप से देखेंगे, पृथ्वी है, पृथ्वी से हम जब दीर्घ इकारांत शब्द है और नदी के समान जब हम इसको षष्ठी विभक्ति एक वचन में प्रयुक्त करते हैं तो नद्या की तरह पृथिव्या ये रूप बनता है। और इव ये औपम्यवाची शब्द है और मानदंड तो मान और दंड ये दोनों शब्द जो हैं वो प्रयुक्त किए गए हैं कि मान नापने के लिए तो दंड तो मानाय दंड, मानस्य दंड, हम कुछ मान एवं दंड, इस प्रकार से हम इसको प्रयुक्त कर सकते हैं। तो ये मैंने आपके सामने स्पष्ट किया कि इसके अंदर जो प्रयुक्त हुए पद हैं, जब तक उन पदों की रचना, उन पदों में कौन-कौन से अलग-अलग पद हैं उनको हम नहीं समझ पाएंगे, तब तक हम किसी भी पद्य के अर्थ को नहीं ज्ञात कर पाएंगे। तो उसको करने के बाद अब मैं आपके सामने, क्योंकि ये पद्य रचना छंदोबद्ध होती है और छंदोबद्ध रचना में ये बाधा नहीं होती है, आवश्यक नहीं होता है कि हम पहले कर्ता का प्रयोग करें फिर उसके बाद हम कर्मादि का प्रयोग करें और अंत में क्रिया का प्रयोग करें। वैसे तो Sanskrit में, Sanskrit की ये विशेषता, इसकी सुंदरता यही है कि ये इसमें हमारे पास इतना बंधन नहीं होता है कि हम अंग्रेजी और हिंदी की तरह उन्हीं नियमों का पालन करें, कहाँ कौन सा शब्द वाक्य में होना चाहिए। आ, लेकिन पद्य में तो विशेष रूप से क्योंकि छंदोबद्ध रचना होती है तो हम कहीं पर भी कोई भी पद प्रयुक्त कर लेते हैं। तो इसलिए आवश्यक हो जाता है कि उसमें वाक्य को हम बनाकर तभी उसका अर्थ कर पाते हैं, अन्यथा कोई शब्द कहाँ है, कोई पद कहाँ है, तो उससे हम अर्थ को ज्ञात नहीं कर पाते हैं। तो इस दृष्टि से मैं आपके सामने इसको प्रस्तुत करना चाहूंगी और उसमें हम देखेंगे कि अस्ति ये क्रियापद है और जब हम वाक्य बनाएंगे तो क्रियापद को हम अंत में ले जाना चाहेंगे। और ये भी देखना है हमें कि विशेषण और विशेष्य हमें एक साथ लेने हैं, विशेषण पूर्व और उसका विशेष्य बाद में लें तो वाक्य बहुत ही सुंदर बन बन पड़ेगा, सही अर्थ भी समझ में आएगा। तो यहाँ पे देखिए, उत्तरस्याम दिशि, अस्ति को मैंने अभी नहीं लिया, उत्तरस्याम दिशि, अब देवतात्मा हिमालयो नगाधिराजा हिमालयो नाम, ठीक है। उत्तरस्याम दिशि देवतात्मा नगाधिराजा हिमालयो नाम। और इससे पूर्व जो है, जो दूसरी पंक्तियां हैं इसको भी हम साथ में अगर लेना चाहे तो हम ले सकते हैं कि पूर्वा परौ तो यह निधि वगाही, पृथिव्या मानदंड इव स्थितः अस्ति। तो ये पूरा का पूरा हो गया कि उत्तरस्याम दिशि देवतात्मा हिमालयो नाम नगाधिराजः पूर्वापरौ तोयनिधि वगाहे पृथिव्याः मानदंड इव स्थितः अस्ति। तो ये हमारा एक गद्यात्मक वाक्य बन गया और इस गद्यात्मक वाक्य के अनुसार ही हम अब इस पद्य का जो हिंदी अनुवाद है उसको देखेंगे। जब हमारा जो एक विधि होती है जिस प्रकार से हमें कार्य करना है, वो उसमें मैंने क्योंकि आपको पूर्व में पदों के विषय में इसलिए बताया कि ताकि अर्थ करने में हमें सरलता हो, तो सबसे पहले हम इसका प्रसंग देते हैं, पद्य का प्रसंग देते हैं और संदर्भ भी देते हैं कि जो काव्य है जो हम पढ़ रहे हैं उसमें ये पद किस इस पद्य किस संदर्भ में आया है। क्योंकि जब मैं इसको निकाल के किसी के आगे रखूं कि इसका हमें अर्थ बताइए, इसे समझाइए, तो जब तक मुझे ये नहीं पता कि इसका संदर्भ क्या है, ये कहाँ से लिया गया है और किस प्रसंग में ये दिया गया है, तब तक कोई भी इसके पद्य को सामान्य रूप से इसका अर्थ भले ही बता दे, लेकिन इसके वास्तव में इसको समझा नहीं पाएगा। तो इसलिए संदर्भ भी पहले देना पड़ता है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि मैंने ये भी आपको सब बता दिया, कालिदास विरचित महाकाव्य से उद्धृत है और महाकाव्य का नाम, महाकाव्य कुमारसम्भवम् क्यों नाम दिया गया, इसकी कथा वस्तु में क्या है, ये दिया। और साथ में मैंने ये भी बताया कि यहाँ पहला पद्य है और ये मंगलकारी जो है होना चाहिए, तो मंगल मांगलिक होना चाहिए। तो मंगलकारी में मैंने ये भी बताया था आपको कि वो देवता की स्तुति परक और कथा वस्तु परक भी हो सकता है। तो ये सब बताने के लिए, ये बताने के बाद मैंने आपको ये पद्य आपके सामने रखा। और अब इस पद्य का जब अन्वय मैंने आपको बताया कि कौन सा पद कहाँ आएगा, उसी के अनुसार हम आपका पहले इसका सरल सरल हिंदी अनुवाद देखेंगे। और वो हिंदी अनुवाद है कि उत्तरस्याम दिशि, उत्तर दिशा में देवतात्मा, देवताओं के आत्मा स्वरूप, हिमालयो नाम, हिमालय नाम का नगाधिराजा, पर्वतों का अधिराजा, श्रेष्ठ राजा, पूर्वापरौ तोय निधि वगाही, पूर्व और अपर तोय निधि, इसको दो समुद्र, तो पूर्व और पश्चिम समुद्रों में अवगाही, अवगाही मीन्स उनमें डूबकर, उनमें विद्यमान रहकर, पृथिव्या मानदंड एव स्थितः, पृथ्वी के मानदंड के समान स्थित है।
मानदंड नापने वाला दंड। ये अस्ति स्थिता अस्ति स्थित है। तो ये देखिए, इसमें अनुवाद के समय ये आवश्यक ध्यान रखना है कि एक तो प्रत्येक पद का अनुवाद हो जाना चाहिए। हमें भाव के रूप में समग्र रूप से अनुवाद नहीं करना है। एक एक पद्य को दे एक एक पद को देखते हुए, उस प्रत्येक पद के अनुवाद करते हुए उस समस्त वाक्य का अनुवाद हमें करना है। और वाक्य बनाने के लिए मैंने बताया कि पद्य को किस तरह से उसका अन्वय कर लिया जाता है कि इसका पहले कौन से पद पद आएँगे और बाद में अंत में कौन से पद आएँगे। तो यहाँ ये आपके सामने आ, मैंने स्पष्ट किया इस पद्य का अर्थ। अब हम इस पद्य की व्याख्या करना चाहेंगे कि इस पद्य के माध्यम से या इस पद्य के द्वारा या इस पद्य में कवि हमें क्या कहना चाहते हैं, क्योंकि ये कुमारसम्भवम् का पहला पद्य है। और पहला पद्य जब हमने इसका अनुवाद ही देखा तो हमने ये देखा कि इसमें आ, क्योंकि मैंने आपको कथा वस्तु में भी बताया था कि हिमालय और उनकी पत्नी मेना और उनकी पुत्री पार्वती, उनसे पार्वती और पार्वती का शिव जी के विवाह होने के उपरांत जो कार्तिकेय का जन्म होता है उसका वर्णन है। तो हिमालय और मेनका जो है ये इनके माता पिता हैं पार्वती के। तो हिमालय तो एक पात्र है इसमें, तो ये हम कहेंगे कि ये नाटक इस काव्य की कथा वस्तु से संबंधित है कि हिमालय और उनकी पत्नी के के संतान से किस प्रकार से कुमार कार्तिकेय का जन्म होता है। तो ये नाट इस काव्य की कथा वस्तु भी हमारे सामने उससे भी आरंभ हो रहा है। और यहाँ पर मंगल भी, मंगलकारी भी कहा, क्योंकि हिमालय को यहाँ पे कहा देवतात्मा, अर्थात देवता का अधिष्ठान। हिमालय के संबंध में प्रसिद्ध है कि हिमालय पर सभी देवता जो है निवास करते हैं, ऋषि निवास करते हैं, तपस्या करते हैं। और कैलाश पर्वत के विषय में हम जानते हैं कि वहाँ पर शिवजी ने, शिवजी का निवास है और शिवजी ने वहाँ पर तपस्या की थी, जिसका कि आगे हम जब वर्णन करेंगे किस तरह से पार्वती ने शिवजी को प्रसन्न करने के लिए किस कितने प्रयत्न किए, तो वहाँ पर शिवजी का कैलाश पर्वत का वर्णन भी हमें प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से ये देवतात्मा अर्थात इस हिमालय रीजन में, हिमालय की श्रृंखलाओं में, पर्वतों की श्रृंखलाओं में देवताओं का निवास होता है। इसलिए देवताओं की आत्मा या देवताओं स्वरूप भी कह सकते हैं, देवता स्वरूप, हिमालय देवता स्वरूप है। तो हिमालय को यहाँ देवता रूप में भी कहा गया, तो इसलिए यहाँ पर ये जो स्तुति परक भी है। तो इस प्रकार से ये पहला श्लोक है जो कि मांगलिक श्लोक है, इसका मंगलाचरण का श्लोक है। अब अब इस पद्य के यदि हम व्याख्या की बात करें तो यहाँ देखिए बहुत ही, वैसे तो बहुत साधारण रूप से है कि हम उत्तर दिशा में जो है देवता रूप में जो विद्यमान है हिमालय। अब हिमालय को देवता स्वरूप भी कहा, इसका प्रयोजन यही है कि हिमालय जिस प्रकार से देव रक्षा करते हैं, इसी तरह से हम जानते हैं कि भारत का जो प्रहरी है, जो रक्षा करने वाला है, वो हिमालय है। हिमालय ही एक प्रहरी के रूप में, रक्षक के रूप में विद्यमान है। तो हिमालय देवता देवता रक्षा करते हैं और ये देवता स्वरूप हिमालय को कहा गया है। तो दोनों प्रकार से हम प्राचीन जो है कथाओं के आधार पर देवताओं का यहाँ निवास है, भिन्न भिन्न देवता यहाँ निवास करते हैं थे, तो उसी दृष्टि से भी और देवता स्वरूप स्वयं भी हिमालय है, रक्षा कर, करता है प्रहरी के समान, तो इसलिए यहाँ पे देवतात्मा शब्द का हिमालय के लिए प्रयोग किया गया है। और हिमालय को नगाधिराजा भी कहा गया, सभी पर्वतों का राजा हिमालय है, क्योंकि सभी पर्वत जो हैं पर्व, इस हिमालय पर्वत श्रेणी में निवा रहते हैं, विद्यमान हैं, इसलिए इसको नगाधिराज कहा गया। अब यहाँ पे देखिए उसकी भौगोलिक स्थिति को यदि हम देखें तो हमें कालिदास के भौगोलिक ज्ञान का भी यहाँ पे पता चलता है, ज्ञात होता है कि इसमें कहा कि जो ये हिमालय पर्वत है ये पूर्व और पश्चिम समुद्रों में विद्यमान है, अर्थात इसका जो आरंभिक और अंत है सिरा, वो एक तरफ उसके पूर्व में समुद्र है और पश्चिम की तरफ में भी समुद्र है और ये बीच में पूरा हिमालय है। अब हम ये कल्पना करते हैं कि पूर्व समुद्र और पश्चिम समुद्र, पूर्व में इसका बे ऑफ बंगाल है, बंगाल की खाड़ी, और पश्चिम में है यहाँ पे अरब सागर। तो बंगाल की खाड़ी और अरब सागर, इनके मध्य में हिमालय पर्वत है, हिमालय रीजन है। तो यहाँ पे कवि ने ये कल्पना की है कि ये पूर्व और पश्चिम समुद्र तक फैला हुआ है, उनके अंदर ये विद्यमान है, इसके दोनों सिरे। तो वो कहते हैं कि इस तरह से है मानो ये पृथ्वी का मानदंड हो। ये उत्प्रेक्षा अलंकार के माध्यम से कवि ने एक तुलना की है इस हिमालय पर्वत की मानदंड के साथ। मानदंड जिसको आजकल हम इंच टेप भी कहते हैं, या नापने वाला कोई भी दंड, कोई भी जो है वस्तु जिससे नापा जा सके, तो उसको भी हम कहते हैं। तो हिमालय को पृथ्वी को नापने वाला जो दंड मानदंड है, ये कहा गया है। तो क्यों कहा गया? देखिए, जब भी हम किसी चीज को नापते हैं तो जिस सिरे से नापना आरंभ करते हैं और जहां तक वो वस्तु है वहां तक हम निशान लगाते हैं और फिर उस मानदंड को, उसको नापने वाले यंत्र को रखकर वहाँ से वहाँ तक देखते हैं तो वो कितना उसका माप है, ये हमें पता चलता है। पृथ्वी कितनी है? क्योंकि एक हिमालय के एक तरफ़ तो समुद्र शुरू हो गया, दूसरी तरफ़ भी समुद्र शुरू हो गया तो बीच का भाग तो फिर हम देखेंगे तो वो पृथ्वी है। तो हिमालय के एक छोर से दूसरे छोर तक जितना भी परिमाण प्राप्त होता है वो पृथ्वी होती है। इसीलिए उन्होंने कहा कि ये पृथ्वी का मानदंड है, पृथ्वी को नापा जा सकता है हिमालय के दोनों सिरों को लेकर। तो यहाँ पर इसकी जो तुलना है कह लीजिए, या इसको हम मानदंड के रूप में बताया जाना, इस पर हम इसको उत्प्रेक्षा या संभावना कर रहे हैं कि ऐसा प्रतीत होता है कि ये हिमालय इस पृथ्वी का मानदंड है। तो इस तरह से आपके सामने इस पद्य में जो जो भी पद दिए गए हैं उनके विषय में मैंने आपको जानकारी दी। और देवतात्मा, अब मैं थोड़ा सा आपके सामने व्याकरण में इसमें कौन कौन से पद हैं, किस प्रकार से हैं, पहले मैंने साथ साथ बताया भी है, लेकिन अब पुनः देवतात्मा तो देव और तल प्रत्यय से टाप देवता बनता है, आत्मन शब्द से आत्मा बनता है, तो देवता आत्मा, देवता एवं आत्मा। और हिमालयो हिमस्यालय, तो आ पूर्वकली धातु से अच प्रत्यय लग के लय बनता है और फिर एक वचन में आलया बनता है। इसी तरह नगानाम अधिराजा, तो न गच्छन्ति नग और नट प्रत्यय लगता है आ, तो नग बनता है। तो अधिराजा, तो अधिको राजा, तो अधिराज शब्द बनता है। और फिर उसके बाद यहाँ पे राजन के राजा सखी टच तत्पुरुष समास है, इसलिए यहाँ पे समानाधिकरण तत्पुरुष समास है और टच प्रत्यय होकर न लोप होकर राजा शब्द बनता है। और उत्तर श्याम में उत्तरा शब्द है सर्वनाम, स्त्रीलिंग सप्तमी विभक्ति एक वचन में इसका प्रयोग है। और दिशी में दिश शब्द से सप्तमी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। तो इसी तरह से हम आगे और भी जो इसमें प्रयुक्त पद हैं उनके पदों के अर्थ और उनके ऊपर विस्तृत चर्चा हम करते रहेंगे। और आज के लिए इतना ही। अगले व्याख्यान में मैं इसके अन्य जो पद हैं उनके संबंध में आपके सामने चर्चा करूँगी और इसमें प्रयुक्त छंद अलंकारों पर भी चर्चा करूँगी। तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद।